कथित अडानी महाघोटाले की जांच जेपीसी से करवाने और सेबी चेयरपर्सन को पद से हटाने की मांग को लेकर राजस्थान प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष गोविन्द सिंह डोटासरा के नेतृत्व में जयपुर स्थित ईडी कार्यालय के बाहर कांग्रेस पार्टी द्वारा धरना देकर विरोध प्रदर्शन किया गया।
ये तो शुरुआत है। इनके घुटने टिका के रहेंगे, इनके घोटालों को उजागर करके रहेंगे, इनको जेलों में भेज करके रहेंगे, इनको सत्ता से हटा के रहेंगे, क्योंकि इन्होंने 10 साल तक देश के लोगों को लूटने का जो काम किया है, अब ऊंट पहाड़ के नीचे आया है, अब इनकी कलई खुलने लगी है।
कांग्रेस नेता और कार्यकर्ताओं ने धरने प्रदर्शन के दौरान पीएम मोदी और भाजपा पर तीखे हमले किए, जिसके जवाब में भाजपा प्रवक्ता मदन प्रजापत ने कहा कि कांग्रेस की हालत खिसियानी बिल्ली खंबा नोचने वाली हो गई है। कांग्रेस इस समय मुद्दा विहीन पार्टी हो चुकी है, इसलिए इस तरह के ड्रामे कर रही है।
देखिए, कांग्रेस की मानसिक स्थिति जो है वो सत्ता से दूर होने के कारण खराब हो गई है और स्थिति ऐसी हो गई है कि जो देश के संवैधानिक संस्थाएं और देश के संविधान पे कांग्रेस को भरोसा नहीं रहा है। कांग्रेस की रीति और नीति जो है वो है भ्रम फैलाना, झूठ बोलना और भय का वातावरण तैयार करना। जिस तरीके से आज हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बात कह के और धरना और प्रदर्शन कर रहे हैं, उसमें साफ सुप्रीम कोर्ट का हो गया और सेबी ने जांच करवा ली है और देश की एजेंसी, जांच एजेंसियों पे कांग्रेस को भरोसा नहीं है और विदेश की जांच एजेंसियों से भरोसा है। ये देश को बदनाम करने की साजिश है, देश में अराजकता फैलाने की साजिश है। दूसरी बात उन्होंने जिस तरीके से कही है कि राफेल के मामले, माननीय सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, माननीय सुप्रीम कोर्ट ने पूरी जांच के बाद में राफेल में कुछ नहीं पाया हुआ, तो ये क्या सुप्रीम कोर्ट से भी ऊपर अपने आप को समझते हैं क्या जो राफेल का घोटाला समझते थे? ये सुप्रीम कोर्ट का आदर करते नहीं, ये देश की संस्थाओं का आदर करते नहीं और एल बेल तरीके से करके और सत्ता की प्राप्ति करना चाहते हैं। जिस तरीके से गोविन्द सिंह डोटासरा जी कहते हैं सदन में बोलने दिए, भाई आपका नेता जो है वो 45 मिनट तक बोलता है सदन के अंदर और फिर कहते हो सदन में बोलने नहीं देता। यहाँ सदन के अध्यक्ष बोलते हैं कि बार बार टीकाराम जूली जी को पुकार रहे थे, नाम बोल रहे थे, आपके नेता उठ के नहीं आ रहे थे, बोल नहीं रहे थे और बाद में एक विक्टिम कार्ड खेलने का आपको एक बहाना मिल गया कि हमको बोलने नहीं दिया जाता। ये देश के अंदर माननीय मोदी जी के नेतृत्व में देश स्वतंत्र है, देश की संस्थाएं स्वतंत्र है और ये देश जानता है कि वो 10 साल के लिए कह रहे थे, मैं तो याद दिला देता हूँ 2014 से दो हज़ार, दो हज़ार चार से 2014 का कार्यकाल उनका जो रहा है वो घोटालों का रहा है और देश ही नहीं विदेशों में भी रहा है और करोड़ों का टू जी पता नहीं किस किस तरीके के घोटाले हुए हैं। ईडी की बात मत करिए आप तो राहुल गांधी जो नेशनल हेराल्ड के स्वतंत्रता सेनानियों के पैसे आप खा गए, राजस्थान की 1000 बीघा जमीन किसानों की रॉबर्ट वाड्रा खा गए हैं। ये सब चीज़ें जिस तरीके से जिनके नस नस में भ्रष्टाचार बसा हो, नस नस में भ्रष्टाचार बसाने वाले व्यक्तियों को क्या है कि और कुछ साफ सुथरी चीज़ दिखती नहीं है। मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा कि देश की संस्थाओं को और देश को बदनाम करना छोड़ दीजिए, आप अपनी उस पर आ जाइए। और दूसरा, गोविन्द सिंह डोटासरा जी आज कह रहे थे घुटनों के बल जेल भेजने की बात, तो मैं सिर्फ अंतिम आपको यही कहूँगा कि डोटासरा जी आपके चेहरे पे जो मुस्कुराहट लेके आए हो, ये मुस्कुराहट साहब दर्शाती है कि Rajasthan के युवाओं का भविष्य जो आपके राज में बिका है, उस भविष्य का जो है परिणाम आने वाला है। जेल की हवा कौन खाने वाला है ये Rajasthan का बच्चा बच्चा जानता है। आप जांच से बचिएगा, जिस दिन बुलाएंगे आप फिर इसी तरीके से धरने करेंगे और युवाओं के साथ जो अन्याय हुआ है, माननीय भजनलाल जी की सरकार एक एक युवा का हिसाब आपसे लेगी। घर की जो फूट है धरने से, ये फूट को जो है वो दर्शा के और ये दिखाया जा रहा है कि मैं ज़्यादा ताकतवर हूँ, मैं ज़्यादा ताकतवर हूँ, क्योंकि विधानसभा में भी आपने देखा होगा कि नेता प्रतिपक्ष के लिए लड़ाई रहे थे, जब ये सत्ता में थे तो कुर्सी के लिए लड़ रहे थे, अब नेता प्रतिपक्ष के लिए लड़ रहे हैं। और गोविन्द सिंह डोटासरा जी अपना अस्तित्व बचाने और ये दिखाने के लिए इस तरीके के धरने कर रहे हैं कि मैं ज़्यादा महत्वपूर्ण हूँ और मैं सक्षम हूँ। लेकिन ये जानते हैं कि कांग्रेस के अंदर परिवारवाद, तुष्टिकरण और भ्रष्टाचार, तीन चीज़ों पे पार्टी चलती है। तो जो परिवार से निर्णय आएगा वो होगा। गोविन्द सिंह डोटासरा जी से मेरी तो ये की राय है कि फालतू में अपनी एनर्जी वेस्ट मत करिए। Rajasthan की जनता के साथ में जो आपने अन्याय किया था, आपकी सरकार ने जो अन्याय किया था, और ये साफ दर्शाता है कि सचिन पायलट जब लेके आए थे यात्रा तो वो आप ही की सरकार के पीछे लेके आए थे। भरत सिंह कुंदनवाला ने आप ही के मुख्यमंत्री को बोला था। तो भ्रष्टाचार किसके राज्य में होते हैं? दस साल के शासन के बाद में तीसरी बार हमने सरकार बनाई है, एक रुपये का केंद्र सरकार के ऊपर भ्रष्टाचार का आरोप नहीं है। आप सुप्रीम कोर्ट गए हो, मैं फिर कह रहा हूँ, आप सुप्रीम कोर्ट गए हो, सुप्रीम कोर्ट में हर मामले में पाक साफ दिया है। इसीलिए आपकी मानसिकता बदलिए, आपका दृष्टिकोण बदलिए और देश के संविधान और संवैधानिक संस्थाओं के साथ में खड़े रहिए।
वहीं कांग्रेस के इसी धरना प्रदर्शन पर Janta Darbar News ने भाजपा के युवा मोर्चा के पदाधिकारियों से भी खास चर्चा की। आइए आपको भी सुनाते हैं।
राजस्थान प्रदेश कांग्रेस ने आज ईडी दफ्तर के बाहर एक विशाल धरना प्रदर्शन का आयोजन किया था और उनका मुद्दा था तथाकथित अडानी का घोटाला और सेबी की जांच की उन्होंने मांग की है, माफ़ कीजिएगा, जेपीसी की द्वारा जांच की उन्होंने मांग की है। और साथ साथ उन्होंने कहा है हिंडनबर्ग की जो रिपोर्ट आई है उसका हवाला देते हुए कहा कि 10 साल में ये बहुत बड़ा घोटाला है, इसकी जांच करवा के मानेंगे और जो भी अधिकारी, कार्यकर्ता, नेता इसमें शामिल है उसे भी जेल पहुंचा के रहेंगे। और साथ ही साथ कांग्रेस के नेताओं ने, कार्यकर्ताओं ने एक और आरोप लगाया है कि विधानसभा में, लोकसभा में हमारे नेताओं को बोलने नहीं दिया जाता, जब वो बोलने खड़े होते हैं तो उनका माइक बंद कर दिया जाता है। इन दोनों ही मुद्दों पे हमारे साथ भाजपा के युवा मोर्चा के कार्यकर्ता नेता मौजूद हैं, उनसे भी बात करना चाहेंगे। भाई साहब, आज कांग्रेस ने जो प्रदर्शन किया है पूरे Rajasthan भर में, राजधानी जयपुर के अंदर ईडी दफ्तर के बाहर भी उन्होंने प्रदर्शन किया, मुद्दा वही था जो लगातार इस मुद्दे को उठाते आ रहे हैं, अडानी अंबानी, लेकिन आज अडानी केंद्र में थे। इनका कहना है कि तथाकथित जो घोटाला हुआ है उसमें बड़े से बड़े लोग शामिल हैं और उनको जेल की सलाखों के पीछे पहुंच के ही हम दम लेंगे।
इनके पेट में दर्द दूसरा है भैया।
इनका गुरु, इनके लीडर जो दिल्ली में लीडरशिप कर रहे हैं, उनके घोटालों पे घोटाले पहले से हुए हैं, तो इनको ईडी जांच नहीं करेगी? जांच करना चाहिए। पर जांच कर रही है तो ईडी पे इनका धरने देने का क्या मतलब है? ये काम की बात है। ये कह रहे हैं कि हमारे को विधानसभा में, संसद में बोलने नहीं दे रहा। कौन जाके इनको पकड़ता है, कौन रोकता है? इनके पास बटन इनके पास रहता है। ये कह रहे हैं कि आगे से बटन बंद कर देते हैं, पीछे से बटन बंद कर देते हैं। कौन बटन बंद करेगा? जहाँ से बोल रहे हैं उनकी सीट के सामने बटन होता है। ये सब झूठ पाखंड की बातें हैं।
लेकिन आज जितने भी बड़े छोटे कांग्रेस के नेता कार्यकर्ता थे वो बार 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 अडानी जी का, मोदी जी का, इनका सबका नाम ले रहे थे, घोटाले में शामिल होने की ये बात कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि लगातार 10 साल से हम ये आवाज़ उठा रहे हैं, लेकिन हमारी आवाज़ को दबा दिया जाता है, लेकिन हम सदन से सड़क तक आंदोलन करेंगे, जिसकी शुरुआत आज हुई है।
देखो, हमारे देश का एक बिजनेसमैन देश को चला रहा है, कहीं सहयोग कर रहा है, देश का पैसा देश में ही रह रहा है। इनके दर्द सबसे बड़ा राहुल गांधी जी के दर्द है कि हमारे जो चीन से जितने इन्वेस्टमेंट यहाँ कर रहे थे पहले कांग्रेस सरकार में, ये घोटाले कर रहे थे, वो आए और वो काम करे। क्यों करे भाई? हमारा देश का एक बिजनेसमैन सहयोग कर रहा है तो सहयोग करने दीजिए। आप जांच की जाए तो जांच कराइए, कहाँ दिक्कत है इसमें?
कुछ और लोग भी हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं, वैसे वो आपसे भी जानना चाहेंगे। लगातार पिछले 10 साल से हम सब देख रहे हैं, लगा बार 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 अडानी जी का नाम लिया जा रहा है, जबकि इस सच को भी नकारा नहीं जा सकता कि पिछली गहलोत सरकार में एक बहुत बड़ा हम कह सकते हैं कि एमओयू हुआ था अडानी जी के साथ में, गहलोत साहब के साथ मंच उन्होंने शेयर करा था। क्या कहेंगे?
देखिए, मोदी जी की सरकार बनी है तब से लेकर के आज तक मोदी जी के नेतृत्व में जितने भी विकास कार्य हो रहे हैं ये इनके पच नहीं रहे हैं। मेन बात यह है कि जनता का जो प्रेम मोदी को और भारतीय जनता पार्टी के लोगों को मिल रहा है वो इनसे वो इसको पचा नहीं पा रहे हैं और ये झूठे आरोप लगा लगा के इन चीज़ें करते हैं। जब ये अडानी का नाम लेते हैं तो अडानी के साथ इनके पूर्व में जो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी की सरकार थी तो अशोक गहलोत जी ने भी उनके साथ में बड़े बड़े टेंडर उनके साथ में किए हैं। और अगर देश का पैसा देश में ही रहता है और ये टेंडर इनके क्या था कि कांग्रेसियों के आज आज़ादी से लेकर अब तक इन्होंने इतने सारे घोटाले किए हैं, घोटाले पे घोटाले। पहले हम जब 2014 से पहले जब कांग्रेस की गवर्नमेंट थी तो हम आए दिन अखबार में पढ़ते थे आज ये घोटाला हो गया, वो घोटाला होता गया, और घोटाले भी इतने बड़े बड़े कि उनकी संख्या का एक आकलन करना भी पॉसिबल नहीं हो पाता था। उन घोटालों को ये भूल चुके हैं और ये केवल एक आरोप लगा रहे हैं बीजेपी के ऊपर या नरेंद्र मोदी जी की सरकार के ऊपर, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन जिस प्रकार से ये बोल रहे हैं उस प्रकार से जनता का प्रेम बीजेपी के साथ और जुड़ेगा और नरेंद्र मोदी जी की लोकप्रियता और बढ़ेगी, क्योंकि दूध का दूध और दूध का पानी का पानी तो अपने आप होना है, जनता के सामने सब चीज़ें हैं और जो मोदी जी के नेतृत्व में विकास कार्य हो रहे हैं वो किसी से अछूते हैं नहीं।
कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष ने ये भी आरोप लगाया है कि कहीं ना कहीं जिस प्रकार से इन घोटालों को छुपाया जा रहा है या दबाया जा रहा है, उसके पीछे कई बड़े नाम आ सकते हैं बाहर अगर इसकी सही तरीके से जांच हो।
देखिए, सबसे पहले तो कांग्रेस विपक्ष में है तो विपक्ष का काम होता है विरोध करना। अब विपक्ष के पास कोई मुद्दे हैं ही नहीं। पहले जब हम 2014 से पहले की सरकार की बात करेंगे तो उसमें आप मुद्दे देखेंगे विपक्ष के पास क्या मुद्दे थे कि आप रोज़ कोई ना नया कोई ना कोई घोटाला सामने आता था। नेताओं की अगर बात करें तो सबके स्विस बैंक में अकाउंट थे। आज किसी भी नेता पे ये आरोप नहीं है कि उनका स्विस बैंक के अंदर अकाउंट है या काले धन में उसका वो शामिल है। एक नेता के ऊपर ये लोग आरोप नहीं लगा पा रहे, तो इनकी मजबूरी है, कुछ ना कुछ तो बोलेंगे। दूसरा, जब चुनाव आते हैं, लोकसभा के चुनाव हो या विधानसभा के चुनाव हो, उसमें सबको पता है कि बाहर से कितनी फंडिंग आती है और उस फंडिंग का किस प्रकार से दुरुपयोग करके ये देश के अंदर माहौल बिगाड़ते हैं। इस चुनाव में भी हमने देखा कि चाइना से कितना पैसा आया, अमेरिका से कितना पैसा आया, विदेशों से बहुत मोटी फंडिंग आती है। उस पैसा जिन लोगों से इन्होंने लिया तो उनकी चाकरी भी इनको करनी पड़ेगी। इसलिए हिंदुस्तान के जो उद्योगपति हैं उनका विरोध करके ये चाहते हैं कि यहाँ की जनता का हिंदुस्तान के उद्योगपतियों में विश्वास कम हो और विदेशियों में बढ़े, इसलिए ये उन लोगों का विरोध करते हैं। अब बात करते हैं हिडनबर्ग की रिपोर्ट की। हिडनबर्ग पे जब अपन जाते हैं तो हिडनबर्ग एक ऐसी संस्था है जो शुद्ध रूप से ब्लैकमेलिंग का काम करती है। बड़े-बड़े जितने भी बिजनेसमैन हैं, पूरे भारत ही नहीं विश्व में जितने भी बड़े बिजनेसमैन हैं, उन लोगों के खिलाफ गलत खबर छपती है, जिसके कारण शेयर मार्केट क्रैश होता है और उसका फ़ायदा हिडनबर्ग उठाती है ब्लैकमेलिंग के जरिए। तो ऐसी संस्था के ऊपर हम लोग कितना विश्वास कर सकते हैं? ये ऐसी संस्था का संज्ञान में लेकर के विरोध कर रहे हैं तो ये कहाँ तक जायज़ है?
विधानसभा के उपचुनाव होने हैं तो कहीं ना कहीं क्या आपको लगता है कि आज जो ये सारा विरोध प्रदर्शन किया गया, कहीं ना कहीं जनता के अंदर बीजेपी का जो हम कह सकते हैं कि जनमानस में जो समर्थन है उसे कम करने की कोशिश की जा रही है और उपचुनाव में इसका फ़ायदा उठाने की कोशिश की जा रही है?
देखो, शुरू से कांग्रेस का कांग्रेस पार्टी के जो नेता हैं या कांग्रेस के जितने भी कार्यकर्ता हैं, उनका सिद्धांत यही रहा है कि जनता को गुमराह करे। इन्होंने इतने साल शासन किया, उसमें भी जनता को कुछ नहीं दिया। आज अगर भारतीय जनता पार्टी की सरकार अगर कुछ दे रही है जनता को, तो वो इनको गले से नहीं उतर रहा। तो कहीं ना कहीं ये माहौल ऐसा क्रिएट करते हैं कि जनता गुमराह हो, लेकिन जनता को विश्वास है इस चीज़ का कि भारतीय जनता पार्टी और माननीय नरेंद्र मोदी जी की सरकार जनता के हित के लिए कार्य कर रही है और एकदम निष्पक्ष होकर के कार्य कर रही है और जनता के स्वार्थ के लिए ही कार्य कर रही है। इसमें भारतीय जनता पार्टी का कोई स्वार्थ नहीं है। भारतीय जनता पार्टी का सिर्फ और सिर्फ एक ही सिद्धांत है कि सबका साथ और सबका विकास, उसी के मुद्दे को लेकर के भारतीय जनता पार्टी दिन प्रतिदिन आगे बढ़ती जा रही है और पूरे भारतवर्ष में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और सभी राज्यों में कहीं ना कहीं धीरे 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 अगर भारतीय जनता पार्टी का जो परचम लहर रहा है, वो कहीं ना कहीं ये माना जा सकता है कि भारतीय जनता पार्टी के प्रति जनता का प्रेम बहुत आगे और भारी मतों से उमड़ता जा रहा है।
भाई साहब, एक विशेष बात और जो आज के धरने प्रदर्शन में देखी गई, वो कहीं ना कहीं गोविन्द सिंह डोटासरा जो कांग्रेस के प्रदेशाध्यक्ष हैं Rajasthan के, उनका साफ तौर पर कहना है कि ये लोग राफेल के घोटाले से बच गए, ये लोग नोटबंदी के घोटाले से बच गए। इस पर क्या?
देखिए भाई साहब, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष नौटंकी सारा सिस्टम चला रखा है, लेकिन पीछे के युवा, मैं मैं किसान का बेटा हूँ, मेरे से पीछे जो मेरे भाई बहन पढ़ रहे थे, पाँच साल पीछे कांग्रेस की सरकार थी, उस कांग्रेस की सरकार में इस डोटासरा जी ने सभी युवाओं को इतना परेशान किया था, हर वैकेंसी में परेशान परेशान पे परेशान परेशान, सबको पता है। और उसके बाद जनता को सबको पता है, अब जो उपचुनाव आ रहा है इसमें नौटंकी चल रही है इनकी, हमेशा कांग्रेस के नेता नौटंकी चलाते हैं। और पीछे देखा जाए तो आप डोटासरा जी की बात कर रहे हो, दूध के धुले हैं वो, उनके परिवार से आठ आठ छः छः सात सात आर एस अधिकारी बन रहे हैं, सबको पता है। जिस बंदे के पचास नंबर नहीं आ रहे उसको पिछहत्तर नंबर दे रहे हैं। जनता सब समझती है, अनाज खाती है। तो यह है डोटासरा जी की हकीकत अलग है, धीरे धीरे सामने आ जाएगी, जांच पड़ताल चल रही है, अभी समय है, जब दूध का दूध पानी का पानी होएगा जब पता चल जाएगा।
क्या आपका इशारा मुख्यमंत्री जी और शिक्षा मंत्री जी की उस बात पर है जो उन्होंने कहा था कि अभी कई बड़े मगरमच्छ हैं जिनका नाम सामने आना बाकी?
देखो, जो जांच पड़ताल है वो निष्पक्ष होनी चाहिए और वो होगी। जो गलत है वो जेल जाएंगे कि पिछली सरकार में युवाओं के साथ अन्याय किया वो जेल जाना चाहिए ना, क्यों नहीं जाना चाहिए? मेरे भी पेट में दर्द है कि जेल जानी चाहिए, गलत हुआ ना। कोई बच्चा पढ़ाई कर रहा है, रूम ले रहा है किराए पे, कोई वैकेंसी के लिए तैयारी कर रहा है, कोचिंग में फीस जमा करा रहा है, लाइब्रेरी में फीस जमा करा रहा है, और फिर उनके माता पिता को पता चलता है कि रद्द वैकेंसी रद्द हो गई, पेपर बिक गया, पेपर रोड पे आ गया, तो फिर कितना अन्याय होता है कि किसान का परिवार का बच्चा पढ़ने आता है, वो अपना अनाज बेच के कैसे जैसे जुगाड़ करके देखता है मेरा बेटा नौकरी लग जाएगा तो मेरा कर्जा चुकाएगा। लेकिन उन बच्चों के साथ पिछली पाँच साल में अन्याय पे अन्याय हुआ है, उसकी जांच पड़ताल चल रही है, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। जय हिंद, जय भारत।
राफेल और नोटबंदी वाले मामले को भी इन्होंने कथित तौर पर घोटाले का नाम दिया और कहा है कि राफेल और नोटबंदी के घोटाले में बच गए, लेकिन अब ये नहीं बचेंगे।
जैसा कि मैंने अभी पहले आपको बताया, वही बात दोबारा बताऊंगा। राफेल जो है, इस देश में सुरक्षा व्यवस्था किस तरीके से मजबूत की जाए, देश का, देश की सेना किस तरीके से मजबूत हो, इसलिए राफेल हिंदुस्तान में लाया गया। जब राफेल सीधा सीधा राफेल ही नहीं आया, उसके साथ राफेल जैसी इतनी बड़ी टेक्नोलॉजी हिंदुस्तान में आई गई है। राफेल का निर्माण हिंदुस्तान, उसके बाद निर्माण हिंदुस्तान में होना शुरू हो गया है। उसके बाद आप देखेंगे कि उसके साथ साथ बहुत सी तरीके की गन है या और सुरक्षा उपकरण है जो हिंदुस्तान में बनने लग गए। तो इनको दर्द यही है कि हिंदुस्तान इस तरीके से तरक्की कर रहा है तो विपक्ष को मुद्दा नहीं मिल पा रहा, इसलिए इन चीज़ों को ये घोटाले का नाम दे रहे हैं। रही बात नोटबंदी की, तो उसका भी सबसे बड़ा अगर नुकसान किसी को हो तो कांग्रेस के उन नेताओं को हुआ जिनके घरों में दीवारों के अंदर नोट भरे हुए थे, जो उनको बदलवा नहीं पाए, या स्विस बैंक में जो अकाउंट अकाउंट में जो पैसा पड़ा था वो उनका ख़राब हो गया, तो इसलिए उस चीज़ को घोटाला बताते हैं। इसका सबसे ज़्यादा अगर किसी को नुकसान हुआ तो कांग्रेस को हुआ, जनता को इसका फ़ायदा ही हुआ है।
क्या आपको लगता है कि जिस प्रकार से आरोप जो लगाए जा रहे हैं कांग्रेस के लोगों द्वारा कि सदन में भले ही विधानसभा हो, लोकसभा हो, इनके नेताओं को बोलने नहीं दिया जाता, माइक बंद कर दिया जाता है, ऐसा है?
ऐसा कुछ भी नहीं है कि जिस बेंच पे ये बैठते हैं उसी बेंच पर ही बटन होता है। ऑन ऑफ का की अथॉरिटी भी इन्हीं के पास होती है। सिर्फ जो हमारे पीठाधीश जो बैठते हैं वहाँ पर, जो विधानसभा अध्यक्ष होता है या लोकसभा अध्यक्ष होता है, वो एक टाइम पीरियड ज़रूर देते हैं। अगर आप उस टाइम पीरियड में बोल बोलना चाहो तो अपने बात रखते ही हैं, सभी रखते हैं। और फिर अगर इनके पास में कोई मुद्दा ही नहीं होता है तो फिर ये इन चीज़ों को बार बार में दोहराते हैं और कहीं ना कहीं ये चीज़ें दोहराना गलत है। इससे क्या है, जनता को गुमराह करने की कोशिश की जाती है, लेकिन आपके सामने सभी चीज़ें लाइव होती है और लाइव ही दिखती है। इसमें कोई काटा नहीं जाता, कुछ भी उल्टा इन चीज़ों को रखा जाता है, रिकॉर्ड में सारी चीज़ें होती है। तो इनकी पिछली सरकार थी, उसमें इन्होंने क्या किया, इन्होंने कोई अच्छा काम किया वो तो बताओ आप। पाँच साल इन्होंने आपसी में लड़ने में ही गुजारे, कोई विकास का कार्य नहीं किया, सारे घोटाले घोटाले करे, इतने पेपर आउट कर दिए कि आज भी युवा परेशान है, कहीं ना कहीं उनको रोज़गार ही नहीं मिल पा रहा। इतनी वैकेंसियाँ इन्होंने आज भी अटका रखी है, कुछ जांचें चल रही है कोर्ट में, पेंडिंग पड़ी है। तो ये सब इनका षड्यंत्र रहा है कि जनता को कैसे गुमराह करे। कहीं ना कहीं ये मान के चलिए कि इन्होंने पूरे पाँच साल में और पिछला जो भी इनका कार्यकाल रहा है उसमें कहीं भी ये जनता को संतुष्ट नहीं कर पाए, तो इसलिए आज ये खुद भी असंतुष्ट हैं। कहीं ना कहीं आज मान लीजिए आप कि कोई भी नेता इनका संतुष्ट इसीलिए नहीं है क्योंकि इन्होंने कभी जनता को संतुष्ट ही नहीं किया। तो खुद को संतुष्ट करने का प्रयास करते हैं ये, लेकिन उसमें निष्फल होते जा रहे हैं। तो इनको कहीं ना कहीं ये स्वीकार करना चाहिए कि खुद के अंदर सुधार करना चाहिए, सुधार करके जनता के बीच में जाना चाहिए, जनता से माफ़ी मांगनी चाहिए और ये कहना चाहिए कि हमें अवसर दे। अगर जनता का मन मानस बनता है तो इनको अवसर मिलेगा, अगर नहीं बनता है तो ये ऐसे चिल्ला रहे हैं वैसे चिल्लाते रहेंगे।
एक और बात इस धरने प्रदर्शन के मंच से निकल के जो सामने आई, कांग्रेस के नेताओं ने कहा कि रफ़ीक खान, अगर मैं सीधा नाम लूँ, रफ़ीक खान ने कहा कि लोकसभा चुनाव के रिजल्ट के बाद अक्सर ये देखा गया कि मोदी जी के चेहरे पे वो खुशी नहीं होती, वो जोश नहीं होता, ऐसा लगता है कि मोदी जी मायूस हैं और अगर कोई खुश है, कोई उत्साहित है तो वो इनके नेता राहुल गांधी जी हैं लोकसभा चुनाव के परिणामों के बाद।
देखिए, निश्चित तौर पे मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर हम बात प्रधानमंत्री जी की करें तो आज आपने देखा होगा अभी वो यूक्रेन यात्रा पे जा रहे हैं। यूक्रेन यात्रा पे जाने से दुनिया भर में कितना बड़ा मैसेज देने, पूरी दुनिया ये कह रही है कि अगर रूस और यूक्रेन का कोई अगर युद्ध रुकवा सकता है वो माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी है। तो हमारे प्रधानमंत्री का कद इतना बड़ा है।
रही बात इनके खुश होने की, तो ठीक है, ये जितने अंकों में खुश होना चाहते हैं उसमें ये खुश है। हम अपेक्षाकृत जो हमारे को रिजल्ट चाहिए था उससे हम कमाए, ये हमारे लिए विचार का विषय है, संज्ञान लेंगे इसका पूरी तरीके से। लेकिन ये अगर निन्यानवे सीटें ला करके अगर बहुत खुश हो रहे हैं तो इनको इसी में खुश रहने दीजिए, हम अगली बार फिर सरकार बनाएंगे इससे ज़्यादा बहुमत के साथ।
तो ये थे हमारे साथ भाजपा युवा मोर्चा के कुछ युवा नेता। इनका साफ तौर पर कहना है कि आज जो कांग्रेस का जो धरना प्रदर्शन ईडी ऑफिस के बाहर जो देखा गया उसमें सिर्फ और सिर्फ कोरी बातें की गई, उस उन बातों का कोई निष्कर्ष नहीं निकाला जा सकता और कांग्रेस लोकसभा हो या विधानसभा हो उसमें अपने प्रदर्शन से असंतुष्ट है। नोटबंदी और राफेल घोटाले की बात जो उस मंच से हुई है, उनका साफ तौर पर कहना है कि नोटबंदी से अगर किसी के पेट में दर्द हुआ तो वो कांग्रेस के ही लोग थे, कांग्रेस के ही बड़े-बड़े नेता थे जिनके जो नोट है वो दीवारों में जो छुपे हुए थे, दबे हुए थे, वो उसे चेंज नहीं करा पाए, उसका दुख। और दूसरा राफेल के ऊपर इन युवा नेताओं का कहना है कि राफेल के ऊपर भी जब कोर्ट की तरफ से हम कह सकते हैं क्लीन चिट मिल चुकी है, उसके बाद ज़बरदस्ती उस मुद्दे को उठाया जा रहा है, तो ये इनकी विफलता का, इनकी निराशा का ही परिणाम है। और जहाँ तक बात उपचुनाव की है तो इनका साफ तौर पर कहना है कि आने दीजिए उपचुनाव, उपचुनावों में भी जो परिणाम आएगा उसके बाद पता पड़ जाएगा कि कौन खुश है और कौन मायूस। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।
प्रदेश में करीब आधा दर्जन विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होंगे। इससे पहले कांग्रेस और बीजेपी में आरोप प्रत्यारोप को दौर भी देखने को मिलना शुरू हो गया है, जहां कांग्रेस इन जिलों में भाजपा की कमियां ढूंढकर सभी सीट जीतने का दावा कर रही है, तो उधर भाजपा भी अपनी केंद्र और प्रदेश में किए गए कामों को लेकर इन सीटों पर काबिज होने का दावा कर रही है। अब देखना ये होगा कि जनता उपचुनाव में कांग्रेस से हाथ मिलाती है या फिर कमल की खुशबू प्रदेश में फैलाने का काम करेगी। ये तो आने वाला समय ही तय कर पाएगा।